Hello students, ITI electrical Gyan YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आप लोग लंबे समय से इंतज़ार कर रहे थे कि बैक पेपर का एग्ज़ाम कब होगा, जो फेल सब्जेक्ट है, जो भी सब्जेक्ट में फेल हो गए थे उसका एग्ज़ाम कब होगा। तो इस संबंध में जो है डीजीटी की तरफ से आज एक लेटर जारी कर दिया गया है, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिस नोटिफिकेशन के माध्यम से सारा जानकारी दिया गया है। तो यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दें ताकि आपको आईटीआई से रिलेटेड सारी जानकारियाँ मिल सकें। तो चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं वीडियो को और आपको बताते हैं कि इस लेटर के माध्यम से क्या-क्या चीज़ बताया गया है। लेटर जो है आज के डेट में जो है जारी किया गया है और डीजीटी के द्वारा जो है यह लेटर जारी किया गया है। और इस लेटर में जो है आपका देखिए यह जो है सप्लीमेंट्री एग्जाम के बारे में बताया गया है। जो भी सब्जेक्ट में फेल है आप और उसका जो एग्ज़ाम होगा वह एग्ज़ाम जो है सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम कहलाता है। और यह सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम जो है आपको नवंबर 2023 में होगा। मैं पीछे भी वीडियो में बता चुका हूँ कि यह जो है एग्ज़ाम नवंबर में होगा। और इस संबंध में जो है उस वीडियो में भी मैं बताया था कि मैं बाद में जो है नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, तो नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। और यह जो है नवंबर में एग्ज़ाम होगा और एग्ज़ाम जो है यह सीबीटी एग्ज़ाम होगा, supplementary exam CBT supplementary exam होगा। और यह जो है किन किन सेशन के छात्रों का होगा तो इस लेटर में सारा डिटेल्स दिया गया है। और किस डेट से होगा, कब आपको एग्ज़ाम फ़ी जमा करना है, कब से आपको फॉर्म फिलअप करना है, ये सारा जानकारी जो है इस लेटर में दिया गया है। तो देखते हैं आगे और क्या क्या चीज़ है इसमें। देखिए इस लेटर में डिस्कशन किया गया है कि जो मीटिंग पिछले बार हुआ था किसी के साथ में, उसमें जो है तीस सितंबर को यह मीटिंग हुआ था। उसमें यह डिसाइड किया गया था कि जो भी पीछे का जो है सेमेस्टर वाले छात्रों का एग्ज़ाम जो है बैक लगा हुआ है और जो ईयर वाले हैं उन सभी का जो है एग्ज़ाम जो है सीबीटी एग्ज़ाम होगा। और यह किस डेट में होगा इस संबंध में जो है देखिए यह लेटर जारी किया गया है। और यह देखिए स्पेशल एग्ज़ाम है यह, और यह स्पेशल एग्ज़ाम जो है वो केवल जो है फेल छात्रों के लिए है, केवल यह सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम है। इसमें जो है कोई भी साल के जो है रेगुलर स्टूडेंट्स जो है नहीं बैठेंगे, जो भी फेल स्टूडेंट्स होंगे वही एग्ज़ाम देंगे। और यह जो है देखिए जो आपका ईयर वाइज है, एनुअल सिस्टम है, 2018 से एनुअल सिस्टम चल रहा है, 2018 से पहले जो है सेमेस्टर सिस्टम था। तो जो एनुअल सिस्टम के जो छात्र हैं तो चाहे वो 2018-19 के हैं या 18-20 के हैं या आपका 2019-20 के या 19-21 के या 20-21, 20-22, 21-22, 21-23, कहने का मतलब यह है कि जो भी अभी तक के एनुअल सिस्टम में फेल छात्र हैं, चाहे वो किसी भी सेशन के हैं, उन सभी का जो है सप्लीमेंट्री एग्जाम होगा। इसके साथ साथ देखिए दिया हुआ है पाँच नंबर कॉलम में कि all semester system training session 2014 to 2017। इसका मतलब यह हो गया कि जो सेमेस्टर सिस्टम जैसे कि आप लोगों को चालू हुआ था 2014 में और 2014 से 2017 तक सेमेस्टर सिस्टम चला था, तो 2014 से 17 के बीच का कोई भी सेमेस्टर का कोई भी छात्र यदि फेल है तो उनके लिए भी जो है यह स्पेशल मौका दिया गया है, उनका भी यह जो है सप्लीमेंट्री एग्जाम होगा। तो 2014 से लेकर के और अब तक जो भी फेल छात्र हैं उनका जो है सप्लीमेंट्री एग्जाम का जो है डेट शीट जारी कर दिया गया है। देखिए अब इस लेटर में जो है कब से एग्ज़ाम होगा, किस डेट को एग्ज़ाम होगा, फॉर्म कब से भराएगा, ये सारा चीज़ बताया गया है। तो हम देखते हैं। देखिए, accordingly CBT examination for aforementioned trainees has been scheduled and will be conducted from 25 November. देखिए इसमें जो है कह रहा है कि 25 नवंबर से जो है आपका एग्ज़ाम जो है कंडक्ट होगा। ITI can start filling eligibility on NCVT MIS portal by paying CBT fee on NCVT MIS portal. Payment link will be open for all ITIs from 25 October 2022 to 10 November 2022। देखिए आपको जो है इसमें देखिए वन टू थ्री फोर करके चार भाग में जो है यहाँ पर मैं चार पार्ट दिया हुआ है। फर्स्ट पार्ट में है eligibility for supplementary training on NCVT MIS portal. जो NCVT MIS portal पर में आपका जो एडमिट कार्ड जनरेट होगा, उस एडमिट कार्ड जनरेट होने के लिए एक प्रोसेस करना पड़ता है और यह प्रोसेस आईटीआई के द्वारा किया जाता है। तो आईटीआई यह प्रोसेस कब से कब तक करेगा? तो 25 अक्टूबर से लेकर के और 10 नवंबर के बीच में आईटीआई यह प्रोसेस करेगा। तो 25 से लेकर के 10 के बीच में जो यह प्रोसेस होगा, तो उससे पहले आपको क्या करना होगा, आपको अपना फॉर्म फिलअप करना होगा। तो फॉर्म भरने का डेट जो है आपको 25 आपका नौ अक्टूबर, 25 अक्टूबर से लेकर के और 10 नवंबर तक जो है आप फॉर्म भर करके और एग्ज़ाम फ़ी जमा कर दें अपने इंस्टीट्यूट में जा कर के। तो कोशिश करें कि 10 नवंबर लास्ट डेट है, तो 10 नवंबर से पहले जो है आप अपने इंस्टीट्यूट में जा कर के फॉर्म भर करके और एग्ज़ाम फ़ी जमा कर दें। 25 से यह स्टार्ट है, तो 25 के बाद जो है आप कभी भी 25 से 10 के बीच में अपने आईटीआई में जाएं, अपना फॉर्म भर दें और एग्ज़ाम फ़ी जो है उसका पेड कर दें। उसके बाद देखिए सीबीटी दो नंबर में दिया हुआ है एग्ज़ाम सेंटर मैपिंग। आपका सीबीटी का एग्ज़ाम जो है कहाँ होगा, उसका सेंटर क्या होगा, इसका मैपिंग जो है स्टेट डायरेक्टर के द्वारा किया जाता है। तो यह 10 नवंबर से लेकर के और 15 नवंबर के बीच में यह काम होना है। यह स्टेट डायरेक्टर का काम है, इससे आपको मतलब नहीं है। उसके बाद है आपका सीबीटी हॉल टिकट तीन नंबर में। तो सीबीटी हॉल टिकट जो है आपका 20 नवंबर से लेकर के और 25 नवंबर के बीच में जो है आपका सीबीटी हॉल टिकट जो है डाउनलोड होगा। 20 से 25 के बीच में जो है आप अपना सीबीटी हॉल टिकट डाउनलोड कर सकते हैं। और सीबीटी एग्जाम स्टार्ट जो होगा आपका 25 नवंबर 2022 से। तो 25 नवंबर से जो है आपका यह एग्ज़ाम होगा और सभी का एग्ज़ाम जो है सीबीटी एग्ज़ाम होगा।
चाहे वो एनुअल सिस्टम के स्टूडेंट्स हो, चाहे वो सेमेस्टर सिस्टम के स्टूडेंट्स हो, सबको जो है सीबीटी एग्ज़ाम देना है। और यह सीबीटी एग्ज़ाम जो है 25 नवंबर 2022 से शुरू होगा। तो फिर से यह समझ लें कि चाहे वो एनुअल सिस्टम है, चाहे वो सेमेस्टर सिस्टम है, सभी का एग्ज़ाम जो है सीबीटी एग्ज़ाम होगा। तो सभी स्टूडेंट्स जो है सीबीटी एग्ज़ाम का तैयारी करें। जो भी स्टूडेंट्स जो है थ्योरी में फेल है, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में फेल है, वर्कशॉप साइंस में फेल है, किसी भी सब्जेक्ट में फेल है, तो उनके लिए जो है सीबीटी एग्ज़ाम होगा। तो अपना सीबीटी एग्ज़ाम का तैयारी करें। सीबीटी एग्ज़ाम से संबंधित एसओपी जो है बाद में जारी किया जाएगा। इस लेटर में डिस्कशन किया गया है इस संबंध में। तो आपका सीबीटी एग्ज़ाम का क्या पैटर्न होगा, एग्ज़ाम फ़ी कितना देना पड़ेगा, ये सब के बारे में जो है बाद में लेटर जो है जारी किया जाएगा। तो ये आप लोगों को कहीं पर भी कोई समझने में दिक्कत होता है, कोई कठिनाई होता है, तो आप कमेंट अवश्य करें। आपके हम प्रत्येक कमेंट का जो है जवाब देंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.